होंगे कामयाब होंगे कामयाब हम होंगे कामयाब एक दिन।
कामयाबी की राह कितनी सुगम। जीवन में कामयाबी हासिल करने के लिए, अपने सुनहरे कैरियर के लिए जो युवा कोचिंग कर रहे थे, कोरोना के कारण, लॉकडाउन के कारण अब कोचिंग संस्थान बंद हो गए, विद्यार्थी अपने अपने घर चले गए। यहाँ तक कि कॉलेज, विश्वविद्यालय भी अभी शुरू नहीं हुए। ऐसे में वो कर्मवीर हताश न हो, निराश न हो, अपने जोश खरोश को बरकरार रखें। इसके लिए मैं उनके उत्साहवर्धन के लिए 11 पॉइंट प्रोग्राम लेकर आया। दसवां पायदान इस प्रकार है, मुस्कुराहट व कृतज्ञता। मुस्कुराहट प्रकृति की दी गई सौगात है। तनाव के इस दौर में लोग हंसना भूल गए, इसलिए टीवी वालों ने लाफ्टर चैनल खोल रखे हैं ताकि लोग हंसे। मैं ये कहता हूं कि आप बेवजह तो नहीं हंस सकते, लेकिन मुस्कुरा तो सकते हैं। अगर आपने मुस्कुराना छोड़ दिया है तो मेरी आपसे विनम्र अपील है, विनती है, रिक्वेस्ट है कि आप आज से ही पुनः मुस्कुराना शुरू कर दें। मुस्कुराने को अपने व्यक्तित्व में शामिल कर दें। मुंह बिगाड़ने से कहीं बेहतर है आपकी मुस्कुराहट। एक बार आपके व्यक्तित्व में मुस्कुराने की आदत आ गई तो आपके सपनों को साकार होने में कठिनाई नहीं होगी। इंसान की सबसे बड़ी खासियत है उसकी मुस्कुराने की आदत। छोटा बच्चा बोलता नहीं है, केवल मुस्कुराता है। उसकी मुस्कुराहट आपका ध्यान बरबस खींच लेगी। आप उसे गोद में उठा लेंगे, नहीं चाहते हुए भी आप उसको देखेंगे, बोलेंगे यह तो बड़ा क्यूट है। मुस्कुराहट से परेशानियों पर काबू पाने की ताकत आती है। मुस्कुराना आपके सकारात्मक सोच की निशानी है। दूसरों को खुश देखकर, उनकी मुस्कुराहट देखकर आप उनकी खुशियों में शामिल होइए। फिर देखिए जिंदगी में क्या-क्या चमत्कार होता है। आपकी मुस्कुराहट आपकी सोच को बदल देगी, आपकी पूरी जिंदगी बदल जाएगी। आप हमेशा नम्रता से पेश आएं, ऐसा बोलें, ऐसा व्यवहार करें कि लोग आप पर विश्वास करें। आपके शब्द ही आपकी जमानत है। जो कह दिया उसे पूरा करो। लोगों से सम्मान के साथ व्यवहार करो।
कृतज्ञता को अपनी आदत में शामिल करें। जीवन में कृतज्ञता का अहम महत्व है। किसी ने भी आपकी यदि थोड़ी बहुत मदद की है तो कृतज्ञता जताने में मित्रों कोई हर्ज नहीं है। आपकी विनम्रता, आपकी मुस्कुराहट, कृतज्ञता जताने की आदत आपके व्यक्तित्व में चार चाँद लगाएगी। ये आपको सफलता की ओर खींच कर ले जाएगी।